Canada work visa for poor students, Canada work visa for poor peoples. Canada में काम करने का वीज़ा गरीब आदमी के लिए, निर्धन लोगों के लिए, आर्थिक रूप से कमज़ोर है, उम्र 40 साल हो चुकी है, थक चुके हैं मेहनत कर कर के, कारोबार बंद हो रहा है, नौकरी जा रही है। पिछले पाँच साल में ज़्यादातर लोगों के कारोबार गिरे हैं और अगले पाँच साल में और गिरने की आशा है। समय चेंज हुआ है। आज टेक्नोलॉजी के युग के अंदर अमीर आदमी अमीर बन रहा है, गरीब आदमी और गरीब हो रहा है। किसी सज्जन ने परसों बताया, सौ करोड़ रुपया जिसके पास होता है उसका हर साल 200-300 करोड़ रुपया हो जाता है। जो आदमी पाँच लाख रुपया साल का कमाता है वो हर साल एक डेढ़ लाख रुपया नीचे जा रहा है। गरीबी बढ़ रही है, माँ बाप परेशान हैं बच्चों की पढ़ाई को लेके क्या करें। लोगों की नौकरी जा रही है, लोगों को समझ नहीं लग रहा नौकरी कहाँ करे। विदेश जाने का चलन है, हज़ारों लोग कनाडा चले गए, इंग्लैंड चले गए, अमेरिका चले गए। आप भी जाना चाहते हैं, किसी से संपर्क करते हैं, कोई कहता है बीस लाख दीजिए, कोई कहता है पच्चीस लाख, कोई चालीस लाख। पैसे तो इतने हैं नहीं, जाएंगे कैसे? फ्री में भेजने का दावा है। कल एक सज्जन से बात हुई कनाडा में रात को। हमने चार महीने पहले कनाडा पैसेज प्रोग्राम की शुरुआत करी। नवंबर में ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया कि आर्थिक रूप से कमजोर निर्धन लोगों को फ्री में बिना पैसों के कनाडा भेजेंगे। आप सब ने हमें आशीर्वाद दिया, आप सबके सहयोग से आज हम उन लोगों को भेज पाए हैं जो कभी नहीं जा सकते थे। मैं ऐसे लोगों को हर रोज़ मिलता हूं जिनके वीज़े आते हैं, जो निर्धन हैं, जो गरीब हैं। मेरा उनके साथ वीडियो बनाने का भी दिल नहीं करता। किसी की गरीबी नहीं दिखा सकते दोस्त। जो शांति, जो सुकून मिलता है हमें, हमारी टीम को, वो पैसों से बहुत बढ़ के है। कल एक सज्जन से बात हो रही थी कनाडा में, उनके कॉलेज में अभी हमने फ्री में बच्चे भेजे।
वो कह रहे सर आपके जितने भी सीपीपी के बच्चे आए हैं ना, लिटरली ये बच्चे ना हमें रुला देते हैं रोज़ कि सर आपने इतने ऐसे ऐसे इंटेलिजेंट लोगों को भेज दिया हमारे पास। हर बंदा पढ़ना ही चाहता है, कोई बंदा ये नहीं कहता मेरी क्लास छोड़ दो, क्योंकि लायक बच्चे हैं। लायक बच्चा जिसके पढ़ाई में अच्छे नंबर हैं। हमने सीपीपी की शुरुआत में परसेंटेज रखी थी नब्बे प्रतिशत, हमने लास्ट तक 80 परसेंट वाले बच्चे भी लिए। उन घरों के बच्चे गए जो कभी सोच भी नहीं सकते थे। जो दुआएं आपको एक गरीब आदमी दे सकता है, वो आप एक अमीर आदमी के पैसे से नहीं खरीद सकते। ये आपको समझना पड़ेगा। हम सबको मिलके अपने समाज को आगे लेके जाना पड़ेगा। हमें भूखे को रोटी देनी है, हमें पढ़ने वाले बच्चों को किताबें लेके देनी है। एक प्रयास कर रहा हूं उन लोगों को भेजने के लिए जिनके पास पैसे है ही नहीं। जब हम बात करते हैं सीपीपी की तो वहाँ पे GIC आ जाता है। लोग लायक हैं, उनके पास IELTS करने के लिए पैसे नहीं हैं। लोग लायक हैं, उनके पास बीस हज़ार डॉलर GIC नहीं है। अब ये लोग कैसे जा सकते हैं? लोग काम करने का वीज़ा चाहते हैं। मात्र सौ डॉलर में कैनेडियन गवर्नमेंट आपको विजिट वीज़ा देती है। इस विजिट वीज़ा को आप वर्क परमिट में चेंज करा सकते हैं। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके पास कोई हुनर है। आप इलेक्ट्रीशियन है, कारपेंटर है, प्लम्बर है, आप पिछले पाँच साल से कोई नौकरी कर रहे हैं, आप बैंक में हैं, इंश्योरेंस कंपनी में हैं, आप पढ़े लिखे हैं, अंग्रेज़ी बोल लेते हैं, समझ लेते हैं, हम आपको विजिट वीज़ा के थ्रू कनाडा भेजेंगे। छः महीने तक आप कनाडा में रह सकते हैं। छः महीने में आपको नौकरी ढूंढनी है, नौकरी ढूंढ के वर्क परमिट कन्वर्ट करा लेना है। जब आपको नौकरी मिल जाएगी आप उसके बाद हमारी फीस दे सकते हैं। ये प्रयास कर रहा हूँ। इस बार अब सब लोगों की फिर सपोर्ट चाहिए। जैसे हमने कनाडा पैसेज में लोगों को बिना पैसों के भेजा है, अब कोशिश कर रहा हूँ लोगों को वर्क परमिट के ऊपर बिना पैसों के भेजा जाए। कनाडा में भयंकर शॉर्टेज है काम करने वाले लोगों की, काम करने वाले लोगों की। वेल्डर चाहिए कनाडा को, कारपेंटर चाहिए, प्लम्बर चाहिए, इलेक्ट्रीशियन चाहिए, नर्स चाहिए।
अगर ऐसी स्किल सेट है तुम्हारे पास, मैं फ्री में भेज सकता हूँ। आपने एक दो बार विजिट वीज़ा डाला, आपको नहीं दिया, आपको बोला आप वापस नहीं आओगे। आपकी तनख्वाह पंद्रह हज़ार रुपये है, एजेंट के पास जाते हो, को कहता बीस लाख दो, पच्चीस लाख दो, मेरे पास आ जाओ, मैं फ्री में भेज दूंगा। हमारी जो भी फीस होगी आपके साथ तय कर लेंगे। आप ये पैसे हमें दो चार छः महीने बाद दे देना, नहीं देने हुए मत देना। अगर ईश्वर ने हमें कोई शक्ति दी है, अगर हम परिश्रम कर रहे हैं, उस परिश्रम से किसी को फ़ायदा होता है, हम तैयार हैं आपके साथ खड़े होने के लिए। कैनेडियन गवर्नमेंट लीगली अलाउड करती है, आप अपने विजिट वीज़ा को वर्क परमिट में कन्वर्ट करा सकते हैं। अगर आपने बारहवीं करी हुई है, आप खेतों में काम करते हैं, आप बेले हैं, आपने दो चार साल कुछ नहीं किया, ये वर्क परमिट विजिट वीज़ा नहीं मिलना आपको। अगर आपकी तनख्वाह खाते में आती है, आप एक बिजनेस करते हैं, आपके पास प्रूफ है, आमदनी का सोर्स है, हम आपके विजिट वीज़ा की जिम्मेदारी लेंगे। विजिट वीज़ा मिल गया, अब आप इसको वर्क परमिट में कन्वर्ट करा सकते हैं, आप इसको Study Visa में कन्वर्ट करा सकते हैं। ना आपको IELTS चाहिए, ना आपको GIC चाहिए, ना ही लंबे चौड़े फंड चाहिए। जब आपको विजिट वीज़ा लगाना है, आपको पाँच दस लाख रुपए अपने खाते में दिखाना, एक दिन पुराने दिखा सकते हैं। आपका कोई रिश्तेदार, भाई बहन, कोई दोस्त आपके फंड शो कर सकता है। आसान कर दूंगा, जितना ज़्यादा आसान से आसान हो सकता ना उतना कर दूंगा। मात्र सौ डॉलर में चौंसठ सौ रुपये में तुम्हारा वीज़ा अप्लाई होगा और तुम परिवार को साथ लेके कनाडा जा सकते हो। अगर चौंसठ रुपये भी ज़्यादा लगते हैं आपको, चौंसठ सौ रुपया लगा के भी रिस्क नहीं ले सकते, तो तुम्हें ज़िंदगी में ये कहने का हक नहीं है कि मैं गरीब हूँ, मेरा किसी ने हाथ नहीं पकड़ा। मैं चुनौती देता हूँ उन लोगों को जो कहते हैं हमारे कागज़ पूरे हैं बट हमारे पास पैसे नहीं हैं, आओ मैं फ्री पे भेज देता हूँ। हमें बताइए आपकी समस्या क्या है। आपका रिश्तेदार दोस्त रहता है कनाडा में, वो आपको स्पॉन्सर नहीं कर रहा, छोड़ दीजिए, मैं वीज़ा लगा के दूंगा। हमारी मेहनत है, हमारी टीम की मेहनत है, हम आपके विजिट वीज़ा को वर्क परमिट में कन्वर्ट करा के देंगे, Study Visa में कन्वर्ट करा के देंगे। पैसे के दुख से नहीं मैं रहने दूंगा आपको। हाँ, आपके पास कागज़ नहीं है, आप अनपढ़ हो, पढ़े लिखे नहीं हो, आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट नहीं करते, मैं कुछ नहीं कर सकता। आप आइए हमारे पास, हो सकता है आप ना जा सको, बट मैं रास्ता बता दूंगा कैसे जा सकते हो। तो चार छः महीने लगेंगे कागज़ बनाने में, छः महीने बाद चले जाओगे। बिना पैसों के कनाडा जाना चाहते हैं, काम करने का वीज़ा लेना चाहते हैं, हमारे Chandigarh Jalandhar दफ्तर में आइए, मुझे मिलिए आके, आपकी वीज़ा की जिम्मेदारी मैं लूँगा। धन्यवाद। जय श्री राम।